नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत सा sweater का design बनाने के लिए बताऊंगी। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पास दी गई घंटी को दबा दीजिए। इससे आपको मेरे सारे नए वीडियोज के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले आप अपने
अपनी सिलाई पर अपने sweater के अनुसार फंदा डाल लीजिए। फंदा आप आठ के मल्टीप्लस पे डालिए और तीन फंदा एक्स्ट्रा डाल लीजिए। तो यहाँ पर देखिए हम दो फूल के लिए आठ, आठ और तीन, उन्नीस फंदा डाल करके आपको ये design बता रहे हैं। तो फंदा डालने के बाद बॉर्डर बना लीजिए और बॉर्डर बनाने के बाद आप ये design शुरू कीजिए। तो देखिए फर्स्ट रो सीधा के तरफ से पहला फंदा सीधा से बुनेंगे या उतार लेंगे। एक, दो, तीन, एक एक्स्ट्रा फंदा बना लिए और एक दो फंदा सीधा बनाएंगे। दो फंदा सीधा, फिर यहाँ देखिए दो फंदा का इस तरह से एक फंदा करेंगे सीधा के तरफ से। दो फंदा का एक फंदा, एक यहाँ जाली बनाएंगे और फिर एक फंदा सीधा बनाएंगे। फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे और दो फंदा को ऐसे स्लिप करके सीधा कर लेंगे और इसको हम दो फंदा को बीच से ऐसे जाली बनाएंगे इस तरह से। देखिए दो फंदा का एक फंदा, फिर एक फंदा सीधा। तो देखिए यहाँ पर यही बस यही आठ फंदा को हम रिपीट करेंगे। तो देखिए यहाँ पर दो, एक फंदा एक्स्ट्रा हो गया, दो फंदा सीधा, फिर यहाँ दो हो गया, दो चार छः आठ, यही आठ फंदा को हम दूसरे design दूसरा पैटर्न बनाते जाएंगे। तो एक एक पैटर्न हमारा आठ फंदा का होगा। अब देखिए इसी तरह दूसरा फंदा बनाएंगे, एक दो फंदा सीधा, फिर यहाँ देखिए दो फंदा का एक फंदा, फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे और दो फंदा को सीधा कर लेंगे और इसको सीधा करके बीच से ऐसे एक फंदा बनाएंगे। फिर देखिए यहाँ एक फंदा सीधा, देखिए यहाँ पर हम पूरी सिलाई बना लिए हैं। अब हम बनाएंगे उल्टा के तरफ से। उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा बनाएंगे।
सभी फंदा को उल्टा बुन लेंगे। तो हम पूरी सिलाई उल्टा बना लेते हैं। अब देखिए तीसरी सिलाई सीधा के तरफ से, पहला फंदा को उतार लेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे, दो फंदा हो गया। और अब हम इस फंदा को ट्विस्ट करेंगे, इसको हम आगे लाएंगे और इसको हम पीछे ले जाएंगे। तो इसको हम इस तरह से आगे ले आएंगे और इसको सीधा से बनाएंगे। देखिए इसको सीधा बना लेंगे, फिर इसको भी सीधा बनाएंगे। सीधा बना लिए। अब इस तीन फंदा को सीधा बना लेंगे, एक दो तीन, सीधा बना लिए। और इसको अब हम इधर ले जाएंगे, तो इसको पीछे के तरफ से इस फंदा को हम उठा लेंगे और इसको हम पीछे ले जाएंगे और इसको आगे ला करके इसको सीधा बना देंगे। और इसको देखिए बीच से ऐसे डाल करके ऐसे सीधा बुन लेंगे। तो इस तरह हमारा हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक दो, दो फंदा, एक फंदा सीधा बुनेंगे और इस फंदा को इधर लाएंगे। यहाँ देखिए इस फंदा को इस तरह से उतार के ऐसे आगे ले आए और इसको हम सीधा बना लेंगे। फिर इस फंदा को भी सीधा बुनेंगे और ये तीन फंदा जो है बीच का इसको सीधा बुनेंगे। अब देखिए इसको भी हम इधर लाएंगे, तो इसको पीछे से लाएंगे, इसको पीछे से ऐसे उठा लेंगे और आगे पले को पीछे ले जाएंगे और इसको सीधा से बुनेंगे। इसको सीधा बुन लेंगे, फिर इसको बीच से ऐसे सीधा बुनेंगे। अब ये लास्ट के दो फंदा को सीधा बुन देंगे। तो देखिए हम यहाँ पर पूरी सिलाई बना लिए हैं। अब उल्टा के तरफ से, उल्टा के तरफ से देखिए पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा बनाएंगे। तो सभी फंदा को उल्टा बना लेते हैं। पांचवी सिलाई सीधा के तरफ से पहला फंदा को उतार लेंगे और यहाँ पर देखिए इसी फंदा को इस तरह आगे इसको पलटेंगे, तो इसको आगे कर लेंगे और इस पे चढ़ा के इसको सीधा से बुन लेंगे। देखिए यहाँ पर एक फंदा सीधा हो गया। अब इस पांच फंदा को सीधा बुन देंगे, एक दो तीन चार पाँच, ये सभी को सीधा बुन देंगे। अब देखिए यहाँ पर जो है और इस फंदा को भी सीधा बुन देंगे। तो यहाँ पर देखिए इस, इसको सीधा से बना लिए। और अब इसको हम यहाँ पर जो दो जो ये बन करके यहाँ आया है, तीन फंदा जो है, इसको हम अब ट्विस्ट करेंगे। इसको देखिए, इस फंदा को आगे ले जाएंगे और इस फंदा को पीछे ले जाएंगे। तो हम कैसे करेंगे, पहले इसको उतार लेंगे और इसको हम पीछे ले जाएंगे पहले और इसको आगे ले आएंगे। अब देखिए इसको बीच में रखना है तो हम क्या करेंगे, इसको बीच वाला फंदा को, बीच वाला फंदा जो है इस तरह से बीच वाला फंदा को हम बीच में रखेंगे। तो इसको हम पहले इसको चढ़ा लेंगे और उसके बाद इसको हम पीछे से चढ़ाएंगे। देखिए इस तरह तीन फंदा को इस तरह से कर लिए। देखिए सबसे पीछे में आगे वाला सबसे पीछे चला गया और ये बीच में रह गया और ये सबसे आगे आ गया। अब इसको हम सीधा बुनेंगे, फिर बीच वाला को सीधा बुनेंगे और सबसे आगे वाले को सबसे पीछे में बुनेंगे। तो इस तरह हो जाएगा हमारा। देखिए इस तरह design बन जाएगा। अब हम यहाँ पर इन सभी फंदा को सीधा से बुनेंगे। ये फंदा को सीधा बना लिए और ये जो लास्ट वाला फंदा जो इधर जा रहा है इसको अब हम इधर से ट्विस्ट करेंगे। तो इसको हम ऐसे उठा लेंगे और इसको पहले पीछे कर लेंगे और इसको आगे कर लेंगे। उसके बाद इसको हम सीधा से बुन लेंगे। तो देखिए पांचवी सिलाई में थोड़ा सा ध्यान रखना है और इस तरह से बनाना है। उसके बाद हम बनाएंगे छठी सिलाई, लास्ट सिलाई उल्टा के तरफ से। पहला फंदा को उतार लेंगे और सभी फंदा को उल्टा से बुनेंगे। तो हम सभी फंदा को बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा कंप्लीट हो गया है design और इसी छह सिलाई को हम बार-बार रिपीट करेंगे। और अब हम एक सिलाई आपको रिपीट करके दिखाते हैं। तो फिर जैसे हम फर्स्ट रो बनाए थे, पहला फंदा को उतार लेंगे और दो फंदा सीधा बनाएंगे। दो फंदा सीधा, फिर दो फंदा का एक फंदा, दो फंदा का एक फंदा करेंगे यहाँ पे।
दो फंदा का एक फंदा, फिर यहाँ एक जाली, एक फंदा सीधा, फिर यहाँ एक जाली और दो फंदा को सीधा कर लेंगे और इसको ऐसे बीच से एक फंदा बनाएंगे। फिर यहाँ दो फंद, एक, दो, तीन फंदा सीधा। तो देखिए इस तरह से बन गया। अब हम यहाँ पर फिर दो फंदा का एक फंदा करेंगे, फिर एक जाली बनाएंगे, एक फंदा सीधा, फिर एक जाली बनाएंगे और दो फंदा को इस तरह से सीधा करेंगे और एक फंदा एक फंदा बना देंगे। फिर यहाँ दो फंदा सीधा और लास्ट के फंदा को सीधा बना देंगे। तो इस तरह से हम रिपीट करते जाएंगे। तो हम आपको थोड़ा सा रिपीट करके दिखाते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम थोड़ा सा रिपीट कर लिए हैं और पूरा sweater में ये तर, इस तरह का design दिखेगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये sweater का design कैसा लगा कमेंट करके बताएं। अगर आपको मेरा ये design पसंद आया हो तो लाइक करें और ढेर सारा शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.